हेलो बच्चों, welcome to the digital platform of Winsome International School. Class 7 chapter 5 हमारा चल रहा था lines and angles. इसकी exercise 5.1 हम कंप्लीट कर चुके हैं। चलिए आज शुरू करते हैं 5.2। <clears throat> तो आज की हमारी हेडिंग है pairs of lines. देखिए सबसे पहला टाइप है हमारे पास कि pairs of lines में हम देखेंगे इंटरसेक्टिंग lines. इंटरसेक्टिंग lines का क्या मतलब होता है? कोई भी दो लाइन जो एक दूसरे से इंटरसेक्ट कर रही है यानी क्रॉस कर रही है, इनको हम इंटरसेक्टिंग lines कहते हैं। ये डबल भी क्रॉस कर सकती है, ऐसे सिंगल भी क्रॉस कर सकती है, किसी भी तरीके से। नेक्स्ट हमारे सामने है ट्रांसवर्सल। ट्रांसवर्सल का मतलब क्या है कि कोई भी दो लाइंस है उनको अगर एक सिंगल लाइन दोनों को क्रॉस करते हुए जा रही है, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये दो लाइंस थी हमारी, इसको एक सिंगल लाइन ऐसे दो जगह पे क्रॉस करके जा रही है, तो इसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्सल। और इसकी स्पेशल बात होती है जब दो पैरेलल लाइंस को एक ट्रांसवर्सल क्रॉस करती है, ये, ये भी हमारी ट्रांसवर्सल है। तो नॉर्मल दो लाइंस को भी क्रॉस कर सकती है ये, और पैरेलल लाइंस को भी क्रॉस कर सकती है, दोनों ही केस में इसको हम ट्रांसवर्सल कहते हैं। क्लियर? तो नॉर्मल दो लाइनें क्रॉस कर रही है ये तो हो गई इंटरसेक्टिंग लाइन, और दो लाइंस को एक तीसरी लाइन क्रॉस कर रही है उसको हम बोलेंगे ट्रांसवर्सल। क्लियर? चलते हैं आगे। <clears throat> देखिए angles made by the transversal. अगर कोई ट्रांसवर्सल है तो वो कुछ एंगल्स बनाती है, वो एंगल्स कैसे कैसे होते हैं चलिए हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे दो लाइंस बनाते हैं, यहाँ पे एक ट्रांसवर्सल आ गई, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कितने एंगल्स बने एक बार देखिए, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये एंगल 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये 3 हो गया, ये 4 हो गया, ये 5 हो गया, ये 6 हो गया, ये 7 और ये एंगल हो गया हमारा 8। तो टोटल कितने एंगल्स बने यहाँ पे हमने देखा 8 एंगल्स बने टोटल। क्लियर? चलिए अब यहाँ पे आता है सबसे पहले टर्म है इंटीरियर एंगल्स। तो यहाँ पे इंटीरियर एंगल का क्या मतलब है ये हमें समझना है। क्लियर? देखिए इंटीरियर एंगल का मतलब यहाँ पे है ये जो दोनों लाइंस है, <clears throat> total angle हमारे 8 बन रहे हैं, इन दोनों लाइंस के अंदर की तरफ जो एंगल्स है ना, अंदर की तरफ, उनको हम क्या बोलेंगे? Interior angles. तो अंदर कौन कौन है देखिए, 2, 3, 5 और 8 ऐसे एंगल्स है जो दोनों लाइंस के अंदर है, इनको हम क्या बोलेंगे? Interior angle. तो इंटीरियर एंगल कौन से हो गए? एंगल 2, 3, 5 एंड एंगल 8, ये चारों हमारे इंटीरियर हो गए। ऐसे ही इन दोनों लाइंस के जो बाहर की तरफ एंगल्स हैं वो हमारे क्या हो जाएंगे, एक्सटीरियर एंगल। वो कौन से हैं, 1, 4, 6 एंड 7। तो एक्सटीरियर एंगल कौन से हो गए हमारे, एंगल 1, 4, 6 एंड 7। क्लियर हो गया, इंटीरियर और एक्सटीरियर दोनों क्लियर हो गया आपको। दोनों लाइंस के अंदर जो है इंटीरियर, बाहर जो है वो एक्सटीरियर। चलते हैं नेक्स्ट टर्म पे। नेक्स्ट टर्म क्या कहती है, नेक्स्ट टर्म कहता है pairs of alternate interior angles. Alternate भी होने चाहिए और इंटीरियर भी होने चाहिए। अल्टरनेट का मतलब ये है एक इस ट्रांसवर्सल के इधर होगा और एक एंगल इधर लेना है, ऐसे लेना है, तो अल्टरनेट होने चाहिए और इंटीरियर। तो पहली बात तो इंटीरियर चार एंगल ये आ गए, इन चारों में ये जो क्रॉस एंगल्स है ना 2 और 5, ये अल्टरनेट है और इंटीरियर भी है। ऐसे ही जो 2 और 8 है ये भी क्या है, अल्टरनेट भी है और इंटीरियर भी है। तो pairs of alternate interior angle में हम क्या लिखेंगे, एंगल 2 एंड एंगल 8, एक तो ये पेयर हो गया, दूसरा हो गया एंगल 3 एंड एंगल 5। ये चीज क्लियर हो गई। 3 के साथ 5 का पेयर बनेगा, 2 के साथ 8 का पेयर बनेगा। ये कंसेप्ट क्लियर हो गया। नेक्स्ट पे आइए। नेक्स्ट कहता है pairs of alternate exterior angles. तो अल्टरनेट होने चाहिए और एक्सटीरियर होने चाहिए। एक्सटीरियर में कौन जाएगा फिर, 4 के साथ आएगा 6, देखिए ये क्रॉस में आ रहे हैं, और 1 के साथ कौन आएगा, 7। तो ये दोनों एक्सटीरियर भी है और अल्टरनेट भी हो गए। तो कौन सा हो गया, एंगल 1 एंड एंगल 7, और दूसरा पेयर बन गया एंगल 4 एंड एंगल 6। जैसे ये दोनों अंदर वाले क्रॉस है वैसे ही बाहर वाले क्रॉस जो हो जाएंगे वो अल्टरनेट होंगे और एक्सटीरियर भी होंगे। क्लियर, चलिए ये भी क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं pairs of corresponding angles. Corresponding का क्या मतलब है ये हम समझते हैं। देखिए देखिए करस्पॉन्डिंग का मतलब ये है कि इस ट्रांसवर्स को देखना है हमें, ट्रांसवर्सल जो हमारी लाइन है इसमें इस तरीके से देखना है आपको। आ, मैं थोड़ा सा नया फॉर्म बना के दिखाता हूँ आपको। ये दोनों जैसे लाइंस है और ये ऐसे है, यहाँ पे हमारी जो नजर होनी चाहिए वो ऐसे होनी चाहिए। ये आपको एफ दिख रहा है, ऐसा उल्टा एफ बना हुआ है ऐसे, ये जो बना है, ठीक है। इस चीज को देखिए, इसमें जो ये जो दोनों एंगल बनेंगे ना इनको हम करस्पॉन्डिंग बोलेंगे। कहने का मतलब है यहाँ पे एंगल ये वाला और यहाँ पे एंगल 1 के साथ कौन होगा, 5, या दूसरे शब्दों में हम ऐसे कह सकते हैं देखिए थोड़ा अच्छे से कि ये एंगल ले लिया, इसके पास वाला छोड़ दो, नेक्स्ट ले लो, ऐसे ये जो एंगल बन रही है ये हमारे क्या होते हैं, करस्पॉन्डिंग। इसी तरीके से अगला पेयर आपको लेना है तो देखिए आपने ये ले लिया, इसके पास वाला छोड़ दो, ये ले लो। अगला देखना आपको, आपने ये एंगल ले लिया, ये वाला एंगल, और अगला आपको देखना है, अब ये एंगल ले लीजिए और ये वाला एंगल। क्लियर हुआ? तो इसके साथ इसका पेयर, इसके साथ इसका पेयर, इसके साथ इसका और इसके साथ इसका, इस तरीके से चलता है करस्पॉन्डिंग। तो यहाँ पे देख के मुझे बताइए, वन के पास टू छोड़ दीजिए, ये ले लीजिए, कौन सा हो गया, वन एंड फाइव। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, एंगल वन एंड एंगल फाइव। दूसरा क्या हो जाएगा, टू के साथ आ जाएगा six, angle two and angle six. और कौन आ जाएगा, फोर के साथ आ जाएगा eight, angle four and angle eight. और कौन आ जाएगा, थ्री के साथ seven, angle three and angle seven. ये सारे हमारे क्या हो गए, करस्पॉन्डिंग एंगल। करस्पॉन्डिंग कैसे याद रखना, देखिए दो लाइंस ऐसे बनेगी, एक लाइन ऐसे बनेगी, ये वाला एंगल पास वाला छोड़ दो, नेक्स्ट, इस तरीके से याद रखना है। फिर ये दोनों, फिर ये दोनों, फिर ऐसे हमें याद रखना है। क्लियर, चल सकते हैं आगे। चलिए नेक्स्ट है pairs of interior angles on the same side of transversal. Same side of transversal कह रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए इतना लिखिए एक बार, मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं बोर्ड। चलिए, pairs of interior angles on the same side of transversal. देखिए ये दो लाइनें थी और ये हमने बना दी ट्रांसवर्सल। तो ट्रांसवर्सल के या तो इधर होना चाहिए या उधर, सेम साइड का मतलब या तो लेफ्ट में होने चाहिए दोनों एंगल या दोनों राइट के, और दूसरी चीज इंटीरियर भी होने चाहिए। तो देखिए इंटीरियर एंगल अपने पास ये चार है, वन टू थ्री फोर, ऐसे चार एंगल अपने पास इंटीरियर वाले। इसमें सेम साइड की बात करें तो या तो ये दोनों एंगल होने चाहिए या ये दोनों एंगल। इस चीज को यहां लगा के देखिए, इंटीरियर यहाँ कौन कौन से है, टू थ्री फाइव एट। एक साइड की बात करूं तो टू और फाइव एक साइड में है, थ्री और एट एक साइड में है। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा हमारा, एंगल टू एंड एंगल एट और angle three, sorry two and five, two और फाइव एक साइड में, थ्री और एट एक साइड में, एंगल थ्री एंड एंगल एट। ये सेम साइड है, ये दोनों एक साइड में है और ये दोनों भी हमारे एक साइड में। इनको क्या बोलते हैं, pairs of interior angles on the same side of transversal. तो आगे जब हम पैरेलल लाइन के ट्रांसवर्सल देखेंगे तब इनके कुछ कंसेप्ट अलग से देखेंगे। अभी तो आपको बस ये समझना है कि इंटीरियर एंगल किसे कहते हैं, जो अंदर वाले हैं, एक्सटीरियर एंगल जो बाहर वाले हैं, फिर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल यानी अंदर होने चाहिए और क्रॉस में होने चाहिए, अल्टरनेट एक्सटीरियर बाहर वाले होने चाहिए और क्रॉस में होने चाहिए। क्लियर। उसके बाद करस्पॉन्डिंग, तो एक साइड में चलेगा, एक छोड़ के एक, एक छोड़ के एक, एक छोड़ के एक और एक छोड़ के एक, ये करस्पॉन्डिंग। और pair of interior angles on the same side, सेम साइड में बात करें तो टू फाइव और थ्री एट, ये सेम साइड हो गए और इंटीरियर हो गए। तो ये टोटल छह टाइप के एंगल्स मैंने आपको बताए हैं। इनको आपको कम से कम छह बार प्रैक्टिस करना है। आपको एंगल्स पता रहने चाहिए कि करस्पॉन्डिंग बोला है तो क्या मतलब है, अल्टरनेट बोला है तो क्या मतलब है, इंटीरियर बोला है तो क्या है, एक्सटीरियर बोला है तो क्या है। क्लियर? चल सकते हैं आगे, चलिए आगे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट कहता है ट्रांसवर्सल ऑफ पैरेलल लाइंस। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, इसको हम स्टार लगाएंगे। तो क्या ध्यान रखना अपने को, ये दो पैरेलल लाइन है और ये इसकी एक ट्रांसवर्सल है। ये one two three four five six seven और ये एट, टोटल एट एंगल्स है यहाँ पे। ये दोनों पैरेलल लाइंस है, ये एल है, ये एम है, हमने लिख दिया एल पैरेलल टू एम। तो पैरेलल लाइन के ट्रांसवर्सल है। अब वापस जो पीछे छह पॉइंट हमने पढ़े थे वही यहाँ पे रिपीट कर रहा हूं मैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट इंटीरियर एंगल, जल्दी से बता दीजिए इंटीरियर एंगल कौन कौन से हैं, फटाफट बताइए, वही जो सेम हमने पढ़े। तो दोनों पैरेलल लाइंस के बीच में जो एंगल्स आ रहे हैं टू थ्री फाइव एट हमारे क्या हो गए इंटीरियर। हम फटाफट लिख देंगे एंगल टू थ्री फाइव और एट, ये हमारे इंटीरियर एंगल। नेक्स्ट आते हैं एक्सटीरियर एंगल। एक्सटीरियर एंगल बताइए जल्दी से। तो एक्सटीरियर एंगल कौन कौन से हो गए हमारे जो बाहर है, one four six seven, one four six and seven, ये हमारे इंटीरियर और एक्सटीरियर हो गए। क्लियर? आगे चलते हैं थर्ड पॉइंट, इसको बोलते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस पे स्टार लगा के रखना है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो वही वाली बात है, हमें क्रॉस में याद रखना है इसको। देखिए अल्टरनेट इंटीरियर कौन से होंगे, ये होंगे थ्री के साथ फाइव और टू के साथ एट, ऐसे। तो कौन कौन से हो जाएंगे, angle three, angle five, angle two, angle eight. यहाँ पे खास बात क्या होती है कि ये एंगल्स आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ये ध्यान रखना। स्टार क्यों लगवाए कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स जब पैरेलल लाइंस होंगी तो ये एंगल आपस में इक्वल होते हैं। इसको लोग याद कैसे करते हैं वो बता देता हूं। देखो कुछ लोग इसको ऐसे याद रखते हैं, देखो ध्यान से, ये ऐसे बना है, इसको ऐसे याद करते हैं कि इसको देखिए ये Z बन रहा है, इस Z के जो ये दो एंगल बन रहे हैं, Z दिख रहा है आपको, यहाँ पे Z बना के देखिए, ऐसे जाएंगे, ऐसे जाएंगे, ऐसे जाएंगे, थ्री और फाइव हमारे Z के ऐसे पॉइंट आ जाएंगे, इसलिए ये क्या हो गया अल्टरनेट इंटीरियर। कुछ लोग इसको उल्टा Z भी बनाते हैं, देखिए।
देखिए ये उल्टा जेड बना, ये जो दो एंगल बन रहे हैं ये उल्टा जेड बन गया। तो यहाँ से आप देखोगे ऐसे टू और एट हमारे उल्टा जेड। और डायरेक्ट आपको याद रखना है, जेड नहीं बनाना चाहते आप तो आप सीधा ऐसे याद कर लो, या ये दोनों एंगल क्रॉस में बराबर, ये दोनों एंगल क्रॉस में बराबर, ऐसे भी याद रख सकते हैं। दोनों तरीके, जेड बना के याद कीजिए या डायरेक्ट याद कीजिए, जैसे आपको अच्छा लगे आप याद कीजिए। ध्यान रहेगा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो जैसे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर है वैसे ही अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल भी बराबर होंगे, उनकी बात कर लेते हैं। अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल को हम कैसे देखेंगे? हम ऐसे देखेंगे, ये जो बाहर वाले एंगल्स बन रहे हैं ये दोनों बराबर हो जाएंगे और ये दोनों बराबर। इसमें देखिए वन के साथ सेवन, फोर के साथ six, angle one equal to seven और angle four equal to angle six, ऐसे वन सेवन के साथ, फोर सिक्स के साथ, ये भी क्या होंगे? इक्वल होंगे। जब पैरेलल लाइंस होगी तब ये एंगल्स इक्वल होंगे, ये ध्यान रखना। क्लियर? यहां तक लिखिए, फटाफट लिखिए इसको। चलें आगे, चलिए ये one two three four five six seven और एट, ये टोटल एंगल हो गया हमारे पास एट, ठीक है। तो यहाँ पे हमने अल्टरनेट एंगल सीख लिया। नेक्स्ट हमारी टर्म आती है करस्पॉन्डिंग एंगल। देखिए करस्पॉन्डिंग एंगल क्या बताए थे, करस्पॉन्डिंग एंगल क्या बताए थे? ट्रांसवर्स के एक साइड में रहना है, एक छोड़ के फिर नेक्स्ट, यानी एक के साथ पांच, दो के साथ छह, चार के साथ आठ, तीन के साथ सात। यहाँ पे करस्पॉन्डिंग एंगल हमारे हो जाएंगे angle one equal to five, two equal to six, three equal to seven और फोर इक्वल टू एट। ये चारों हमारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स के पेयर हैं और ये इक्वल भी होते हैं। जितना एंगल वन होगा उतना ही फाइव होगा, जितना टू होगा उतना ही सिक्स, जितना फोर उतना एट, जितना थ्री उतना सेवन। ये चीज हमें ध्यान रखनी है। क्लियर? चलिए लास्ट टर्म आती है हमारे यहाँ पे, ये कहता है pair of interior angle on the same side of transversal.
इसका क्या मतलब है समझिए। पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल, पहली बात तो हमें इंटीरियर एंगल जाना है। इंटीरियर है 2 3 5 8 और सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल, मतलब ट्रांसवर्सल के उधर 2 और 5 है, ट्रांसवर्सल के इधर 3 और 8 है। तो ये कहता है कि एंगल 2 प्लस एंगल 5 कर लो या एंगल 3 प्लस एंगल 8 कर लो, इन दोनों का सम हमेशा 180 ही आएगा। कब 180 आएगा? जब ये पैरेलल लाइंस होंगी, और कभी मत कर देना, जब पैरेलल लाइंस होंगी तब ये सम हमेशा क्या आएगा, 180। चाहे तो आप 2 प्लस 5 कर लो, चाहे आप 3 प्लस 8 कर लो, इनका सम हमेशा क्या आएगा, 180 आएगा। क्लियर? तो ये छह बातें थी आपकी पैरेलल लाइंस में जब ट्रांसवर्सल होती है तब हम किस तरीके से देखते हैं। तो वापस रिपीट कर रहा हूं, internal angle on the same side of transversal है, इनका ऐड करेंगे तो 2 प्लस 5 180, 3 प्लस 8 180। करस्पॉन्डिंग एंगल की बात करें तो 1 equal to 5, 2 equal to 6, 4 equal to 8, 3 equal to 7। Corresponding कैसे याद रखना अपने को, एक छोड़ के एक, ऐसे ऐसे चलेगा। क्लियर? और इससे पहले हमने क्या क्या देखा था, अल्टरनेट एक्सटीरियर यानी बाहर वाले एंगल क्रॉस में बराबर, अल्टरनेट इंटीरियर अंदर वाले दोनों आपस में क्रॉस में बराबर, और इंटीरियर कौन से एक्सटीरियर कौन से ये आपको पता ही है। चल सकते हैं आगे, चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। <clears throat> चलिए यहाँ से हमारी एक्सरसाइज स्टार्ट होती है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने exercise 5.2 का, state the property that is used in each of the following statements. या यहाँ पे आपको ए और बी दो पैरेलल लाइन दी हुई है और ये एक ट्रांसवर्सल दी हुई है, दिख रहा है आपको? तो चलिए यहाँ पे हमें देखना है, ये कह रहा है if A parallel to B, A और बी अगर पैरेलल हैं तो बताइए एंगल 1 इक्वल टू एंगल 5, 1 और 5 देखो कहाँ पे है, ये दोनों एंगल कह रहा है, ये और ये इक्वल क्यों हुए, जल्दी से बताओ क्यों इक्वल हुए। तो देखा हमने एक छोड़ के एक है, इसका मतलब ये कौन सा केस आ रहा है, ये आ रहा है करस्पॉन्डिंग एंगल का। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, 1 इक्वल टू 5 है, क्यों, करस्पॉन्डिंग एंगल, करस्पॉन्डिंग एंगल। चलिए नेक्स्ट कह रहा है इफ 4 इक्वल टू 6 हो जाए, 4 इक्वल टू 6 कहाँ है, ये 4 और ये 6 बराबर हो जाए तो ए पैरेलल टू बी होगा क्या, बिल्कुल होगा। ये क्या है, converse of, converse of alternate interior एंगल। देखिए अगर लाइंस पैरेलल है तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे। और इसका उल्टा क्या है, अगर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल है तो लाइंस क्या हो जाएंगी, पैरेलल। तो उसका ये कन्वर्स हो गया। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल में जो समझाया था उसका उल्टा करोगे तो लाइंस पैरेलल हो जाएंगी। क्लियर। नेक्स्ट है if 4 plus 5 equal to 180, 4 plus 5 देखो, 4 प्लस 5 180 कब होता है, हमने क्या कहा था, इंटीरियर एंगल होने चाहिए और ट्रांसवर्स के सेम साइड होने चाहिए। तो इनका सम हमेशा क्या होता है 180 अगर पैरेलल है तो, और अगर सम 180 आ रहा है तो ये क्या हो जाएंगे, लाइंस पैरेलल हो जाएंगे। तो ये किसका कन्वर्स है, ये लिखेंगे हम converse of pair of interior angle on the same side of transversal. Same side of transversal में अगर इंटीरियर एंगल्स का सम करेंगे तो 180 होगा, और अगर सम 180 है तो लाइंस क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगे, उसका कन्वर्स हो गया। क्लियर, चल सकते हैं आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन 2 क्या कहता है, यहाँ पे दो लाइन से ए और बी हमें पैरेलल दी हुई है। ये कह रहा है identify the pairs of corresponding angle. जल्दी से बताओ करस्पॉन्डिंग एंगल कौन से हैं, तो पहले का आंसर हो जाएगा, जल्दी बताओ करस्पॉन्डिंग 1 के साथ 5 एक छोड़ के, 2 के साथ एक छोड़ के 6, तो हम लिखेंगे angle 1 equal to angle 5, angle 2 equal to angle 6, और कौन है जल्दी से बताओ, 4 के साथ 8, और कौन है 3 के साथ 7। ये हमारे कौन से हो गए करस्पॉन्डिंग एंगल। ये पहले का आंसर हो गया। चलिए सेकंड क्वेश्चन पढ़िए जल्दी से, आप आंसर देने की कोशिश कीजिए मुझसे पहले। सेकंड कहता है the pairs of alternate interior angle, alternate होने चाहिए, इंटीरियर होने चाहिए। जल्दी से बताओ अंदर जो क्रॉस के अंदर एंगल्स है ये दोनों, ये अल्टरनेट इंटीरियर है। जल्दी से बताओ कौन सा हो गया, एंगल 2 इक्वल टू 8 और angle 3 equal to angle 5। ये हो गए हमारे अल्टरनेट इंटीरियर। नेक्स्ट है pairs of interior angle on the same side of transversal. Same side of transversal की बात कर रहा है, जल्दी से बताओ सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल है 2 5 3 8, तो हम क्या लिखेंगे 2 प्लस 5 और 3 प्लस 8, ये लीजिए हमारा काम हो गया। और लास्ट क्या कह रहा है, the vertically opposite angles. Vertically opposite angle कौन से होते हैं, जहां पे चार एंगल बन रहे हैं आमने सामने के जो एंगल्स है वो वर्टिकली अपोजिट होते हैं। तो जल्दी से बता दो वर्टिकली अपोजिट कौन कौन से बन रहे हैं। तो देखिए सबसे पहला वन के साथ वर्टिकली अपोजिट बना रहा है थ्री, टू के साथ बना रहा है फोर, फिर फाइव के साथ फाइव के अपोजिट कौन है सेवन, और सिक्स के साथ बताइए कौन है अपोजिट एट। तो ये हमारे क्या हो गए वर्टिकली अपोजिट है। तो सारे चारों टाइप के एंगल्स हमने बता दिए हैं। यहाँ मैं कहना चाहूंगा हम ये मान के चल रहे हैं ए पैरेलल टू बी, तब हमने ये आंसर दिए। क्लियर? अगर ए और बी पैरेलल नहीं है तो फिर हम ये इक्वल टू वाले साइन नहीं लगा पाएंगे। क्लियर? ये तो लगेंगे फिर भी, लेकिन ये वाले इक्वल टू नहीं लगेंगे, ये नहीं लगेंगे और सम भी 180 नहीं आएगा। वो तभी होता है ये सारा काम जब ये पैरेलल होती है लाइंस। क्लियर? चलते हैं आगे। चलिए, ये कह रहा है in the adjoining figure P parallel to Q, P और Q हमें पैरेलल दिए हुए हैं। देखिए ये P है, ये Q है, दोनों पैरेलल है। फाइंड द अननोन एंगल्स। बहुत बढ़िया। देखिए इसको मैं थोड़ा सा बड़ा बना रहा हूं आपके लिए ताकि आपको समझ में आए। थोड़ा सा बड़ा बना देते हैं हम इसको। ये लीजिए, जहां जहां एंगल दिए हुए हैं मैं लिख देता हूं। ये एंगल दिया हुआ है वन टू फाइव, ठीक है। इसके पास यहाँ पे है F, यहाँ पे है E, और यहाँ पे है A, यहाँ पे है B, यहाँ पे है C और यहाँ पे है D। क्लियर? ऐसा ही है। चलिए मुझे एक चीज बताइए, लीनियर पेयर आपने पढ़ा था कि लीनियर पेयर में अगर दो एंगल्स का सम हम लेते हैं तो हमेशा क्या होता है 180। तो सबसे पहले मैं E बता रहा हूं, तो E कितना हो जाएगा, E plus one twenty five equal to हो जाएगा 180। क्यों? हम यहां लिखेंगे लीनियर पेयर। लीनियर पेयर में दो एंगल्स का सम हमेशा मिलके कितना हो जाता है, एक स्ट्रेट लाइन है, इस पे दो एंगल बन रहे हैं, दोनों का सम 180। तो E की वैल्यू क्या आ जाएगी जल्दी से बता दीजिए। 180 में से 125 निकाल दो, कितना बचेगा, ये बचेगा 55। क्लियर? तो E की वैल्यू कितनी आ गई 55। अब जितना E है उतना ही F होगा, ये पहला रिजल्ट। हम लिखेंगे angle E equal to angle F, क्यों? वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। तो इससे हमें पता चल गया एंगल F भी कितना हो गया 55। जब E 55 है तो F भी कितना हो गया 55। बहुत बढ़िया बात, दो एंगल हमने निकाल लिए। आगे चलते हमें दिख रहा है ये पैरेलल लाइन है, दिख रही है आपको? तो जितना F होगा उतना ही तो A होगा। देखो जरा, F के बराबर ही तो A होगा, होगा या नहीं होगा जल्दी से बताओ। जितना F है उतना ही A, क्यों? ये है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, देखिए अंदर से क्रॉस है, ऐसे देखिए Z बन रहा है। हम क्या लिखेंगे तीसरा पॉइंट, Angle F equal to angle A, A के बराबर F हो गया। क्यों हो गया? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है। तो F की वैल्यू कितनी है? 55, तो एंगल A की वैल्यू भी कितनी आ गई? 55। बहुत बढ़िया, हमने तीन आंसर निकाल लिए। अब जितना A होगा उतना ही C होगा, क्यों? A और C इक्वल क्यों हो रहे हैं? वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो हम क्या लिख देंगे? Angle A equal to angle C, vertically opposite angle. तो इससे एंगल C भी कितना निकल के आ गया? 55। ये लीजिए हमारा फोर्थ आंसर भी आ गया। अब देखते हैं हम, हमने देखा ये जो 125 है उतना ही एंगल D होगा। मैं लिख रहा हूं एंगल D इक्वल टू 125, क्यों ये मुझे बता दीजिए एक बार, ऐसा क्यों लिखा है मैंने, कोई भी बताइए फटाफट। किसी को समझ में आ रहा है कि जो D है वो 125 के इक्वल होगा, क्यों? देखिए बहुत बढ़िया, ये हो गया करस्पॉन्डिंग एंगल। करस्पॉन्डिंग एंगल क्या बताया था? दो पैरेलल लाइन ऐसे है तो इसके पास वाला छोड़ के नेक्स्ट एंगल बराबर होगा। तो यहाँ ये दो पैरेलल लाइन है, इसके पास वाला एंगल छोड़ के नेक्स्ट जो आएगा वो इक्वल होगा। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे? करस्पॉन्डिंग। तो एंगल डी की वैल्यू कितनी आ गई? 125। अब डी हमें पता चल गया 125 है, तो बता दीजिए इसका वर्टिकली अपोजिट एंगल कौन है? डी के इक्वल है बी। तो हम लिख देंगे angle D equal to angle B, vertically opposite angle. तो इससे एंगल बी भी कितना निकल के आ गया? 125। ये लीजिए हमारे सारे आंसर आ गए। तो बहुत सिंपल है, देखिए आपको छह टाइप की चीजें बताई है, उनको ही ध्यान रखना है, फटाफट आपके आंसर आ जाएंगे ऐसे। क्लियर? चलते हैं आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the value of x in the following figures if L parallel to M। ये फिगर दिया हुआ है, यही हमें सॉल्व करना है, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना आप, ठीक है, अच्छे से देखो। ये 110 है तो इसके पास बचा हुआ एंगल कितना होगा जल्दी से बताइए। ये लीनियर पेयर है, ये 110 है तो इसके पास 180 में से 110 माइनस कर दीजिए, कितना बचेगा? ये बचेगा 70। क्या मैं सही कह रहा हूं? 110 और 70 मिला के देखिए 180 होता है, बिल्कुल होता है, तो ये 70 सही हो गया। अब ये 70 है तो x कितना होगा, मैं कैसे बता पा रहा हूं डायरेक्ट? मैं डायरेक्ट इसलिए बता पा रहा हूं कि x भी यहाँ पे 70 हो जाएगा। ऐसा क्यों कहा मैंने? क्योंकि ये है भैया करस्पॉन्डिंग एंगल। कौन सा एंगल है? करस्पॉन्डिंग।
ये हमने सीखा है कि करस्पॉन्डिंग एंगल्स तो इक्वल होते हैं अगर पैरेलल लाइन से, तो इससे 70 निकाला, 70 से करस्पॉन्डिंग बता दिया, बहुत आसान हो गया मेरे लिए। ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए दूसरे डायग्राम को खुद देखिए। चलिए मैंने देखा L पैरेलल टू M हमें दिया हुआ है, ये दोनों लाइंस पैरेलल है, ये 100 है तो x कितना होना चाहिए जल्दी से बताओ। तो मैंने सीधा देखा ये दो पैरेलल लाइन है तो इसके बराबर तो ये सीधा ही हो जाएगा 100। क्यों हो जाएगा? वही वाली बात, करस्पॉन्डिंग एंगल। ये तो हमें कंफ्यूज करने के लिए था, बहुत ही सिंपल था ये तो हमारा क्वेश्चन। इसको आप थोड़ा सा ऐसे बना लीजिए, आपको ऐसे समझ में आ जाएगा। देखो इस डायग्राम को मैंने थोड़ा सा ऐसे बना दिया है, ये L है, ये M है, ये A और ये B है। ठीक है, A और L पे 100 दिया हुआ है कोई एंगल, A और L पे ये एंगल हमें, और ये वाला एंगल हमसे पूछा जा रहा है, ऐसे समझ लो। तो ये 100 है तो भी 100 हो जाएगा ऐसे, समझ में आ रहा है। ये B आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है, B को आप हटा दो, ये लो, ये B को हटा दिया। अब देखो ये 100 है तो ये 100 ही होगा ऐसे, तो डायरेक्ट उधर भी अपने को देखना आना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the given figure the arms of two angles are parallel. ये जो दोनों आर्म्स है ये पैरेलल है, ये दोनों भी पैरेलल है, तो कह रहा है एंगल ABC इक्वल टू 70 डिग्री हो। ABC एंगल हमें ये 70 दिया हुआ है और ये दोनों पैरेलल है। अगर ये दोनों पैरेलल हैं, ये 70 है तो इसको भी 70 होना पड़ेगा। इस एंगल का नाम है DGC। हम लिखेंगे angle DGC equal to angle ABC, क्यों? करस्पॉन्डिंग एंगल। तो इससे क्या निकल के आया, एंगल DGC हमारा निकल के आया 70, क्योंकि ABC हमें कितना, ये 70 है तो ये भी कितना हो गया 70। नेक्स्ट हमसे पूछ रहा है एंगल DEF। देखिए अब ये 70 है तो ये भी कितना हो जाएगा 70। इसको ऐसे समझिए, ये इस तरीके से ये एंगल दिया हुआ है और ये एंगल आपसे पूछा जा रहा है, ये भी करस्पॉन्डिंग एंगल है। हम क्या लिख देंगे, angle DEF equal to angle DGC, क्यों? करस्पॉन्डिंग एंगल।
तो इससे क्या निकल के आ गया, एंगल डी ई एफ भी कितना आ गया, 70 डिग्री। ये दोनों ही 70 हो गए, इससे 70 ये हुआ, इससे 70 क्लियर। बहुत आसान था, सिर्फ करस्पॉन्डिंग एंगल ही लगाना था, दोनों जगह लग गया, काम खत्म। चलते हैं आगे। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है अपना इस एक्सरसाइज का, जल्दी से देखिए क्या कह रहा है। Decide whether L is parallel to M. हमें चेक करना है क्या L और M पैरेलल है क्या, हमें इतना ही बताना है पैरेलल है या नहीं। चलिए हम चेक करते हैं। ये L है, ये M है, ये दोनों इंटीरियर एंगल हैं, इन दोनों का सम किया मैंने, मैंने लिखा 126 प्लस 44, दोनों को जोड़ते हैं कितना आता है, 6 प्लस 4 10, 4 प्लस 2 6 प्लस 1 7, और ये हो गया 170। क्या 126 और 44 को ऐड करने से 180 बन रहा है क्या? ये 180 नहीं बन रहा है, ये 170 ही बन रहा है। तो देयरफॉर हम क्या लिख देंगे, L is not, not parallel to M, क्योंकि ये 180 बनना चाहिए था। अगर ये 180 बनता तब तो हम पैरेलल कहते हैं converse of sum of pairs of alternate interior angles, sorry sum of pairs of interior angles on the same side of transversal. Same side में है, दोनों का सम 180 अगर आएगा तब तो पैरेलल है, नहीं तो नहीं है। क्लियर कट बात हो गई है। चलो दूसरा वाला केस देखते हैं। ये L है, ये M है, हमने देखा ये 75 है तो यहां वाला एंगल हमने निकाला, ये 75 है तो इधर कितना बच गया 105, 105 ही बचेगा, 75 माइनस करोगे 180 में से, और 105 ये भी 105 होना चाहिए था अगर ये दोनों पैरेलल होती तो। करस्पॉन्डिंग एंगल हम लिखेंगे angle 105 is not equal to 75, therefore L is not parallel to M। क्यों? करस्पॉन्डिंग एंगल्स की वजह से, corresponding angles are not equal. अगर इक्वल होते, ये दोनों एंगल इक्वल होते तो पैरेलल होता, नहीं तो नहीं है। यहां भी हम ऐसे देख सकते थे, 126 माइनस करते तो इधर वाला एंगल आता तो अल्टरनेट एंगल इक्वल नहीं आएंगे। चलिए तीसरे फिगर में आते हैं। देखिए ये 123 है तो इसके पास निकालते हैं हमने, 180 में से 123 माइनस कर लीजिए, जल्दी से बताओ कितना आएगा, 57। यहाँ 57 है, ऊपर भी 57 है, हम क्या लिखेंगे, L is parallel to M, दोनों सेम सेम आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? Converse of corresponding angle.
सिर्फ यही ये इक्वल आया, देखो यहां भी इक्वल नहीं था, यहां भी इक्वल नहीं था। चलिए लास्ट देखते हैं, लास्ट क्या कह रहा है, ये 72 है तो इधर वाला बता दीजिए कितना आएगा, 180 में से 72 माइनस कीजिए, ये आएगा 108। ये 108 है, ये 98 है, क्या ये दोनों एंगल इक्वल आ रहे हैं? नहीं आ रहे। तो हम लिखेंगे 108 not equal to 98, therefore L is not parallel to M, corresponding angle are not equal. यहां भी करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल नहीं है, यहां भी इक्वल नहीं है, और यहां भी हम चाहते तो देखो ये 126 है, माइनस करेंगे तो यहां आ जाएगा 54। तो यहां भी आप देखिए करस्पॉन्डिंग इक्वल नहीं है, यहां भी इक्वल नहीं है, यहां भी इक्वल नहीं, सिर्फ यहीं पे करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल थे इसलिए पैरेलल हो गया, बाकी जगह ये पैरेलल नहीं हुआ। क्लियर? तो इसके दोबारा एक बार फिर से वीडियो देखना इसको और खुद से ट्राई कीजिए। सारे क्वेश्चन आपसे होने चाहिए, सारे एंगल्स पहले सीख लो कौन कौन से हैं, फिर उन पे प्रैक्टिस कीजिए और एकदम अच्छे से पुख्ता कर लीजिए। ये ऐसी एक्सरसाइज है जो आपके एट्थ क्लास में, नाइन्थ क्लास में, टेंथ क्लास, तीनों क्लास में काम आने वाली चीज है ये। क्लियर? तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन फिनिश करते हैं, नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। Thank you so much.